केम छो पब्लिक। तो आज हम करने वाले हैं Correlation And Regression के एग्जाम्पल। तो देखते हैं Correlation And Regression में कौन सा एग्जाम्पल हमको दिया गया है। तो आज हमको एग्जाम्पल दिया हुआ है कुछ ऐसा, calculate the correlation coefficient, यानी कि आर की वैल्यू यहाँ पे हमको फाइंड आउट करनी है between the following data. Data हमको दिया गया है, एक्स की वैल्यू है 5, 9, 13, 17, 20। उसी तरह से वाई हमको दिया गया है 12, 20, 25, 33 एंड 35। तो इसके लिए आर की वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखते हैं कैसे करेंगे हम। तो आर की वैल्यू इसके लिए फाइंड आउट करने के लिए हमको सबसे पहले आर की फॉर्मूला पता होनी चाहिए। आर की फॉर्मूला होती है summation of x into Y, यानी कि इन दोनों का मल्टीप्लाई करके उसका सम करना है। समेशन ऑफ एक्स, एक्स का इंडिविजुअल सम करना है, वाई का भी इंडिविजुअल सम करना है, डिवाइडेड बाय एन। एन क्या होता है? नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं? 1, 2, 3, 4 एंड 5। तो एन की जगह पे क्या आ जाएगा अपना 5। उसके बाद डिवीजन में है under root summation of x square, यानी कि इसका स्क्वायर हमको फाइंड करना है और उसका सम करना है, माइनस समेशन ऑफ एक्स, यानी कि इसका जो सम किया था उसका स्क्वायर, उसको डिवाइड करना है फाइव, फाइव से। सिमिलरली वाई के लिए करना है। तो यहाँ पे हमारी वैल्यू कौन सी कौन सी आएगी? तो सबसे पहले वैल्यू आएगी एक्स की, उसके बाद आएगी वाई की, उसके बाद आएगी एक्स स्क्वायर की, उसके बाद आएगी वाई स्क्वायर की, उसके बाद आएगी एक्स इंटू वाई की। चलिए एक्स की जगह पे क्या क्या है? 5, 9, 13, 17 एंड 21। वाई की जगह पे क्या है? 12, 20, 25, 33, 35। एक्स स्क्वायर यानी कि 5 का स्क्वायर 25, 9 का स्क्वायर 81, 13 का स्क्वायर 169, 17 का स्क्वायर 289, 21 का स्क्वायर यानी कि 441। उसी तरह से y का स्क्वायर यानी कि 12 का स्क्वायर 144, 20 का स्क्वायर 400, 25 का स्क्वायर 625, 33 का स्क्वायर यानी कि 1089, 35 का स्क्वायर यानी कि 1225। अभी करना है x into Y, 12 into five हो जाएगा 60, 9 इंटू ट्वेंटी यानी कि 180, 13 इंटू ट्वेंटी फाइव यानी कि ये हो जाएगा three two five. Seventeen into thirty three ये हो जाएगा five six one and thirty five into twenty one ये हो जाएगा seven three five. Summation of x इसका सम करना है तो वो हमको मिलेगा सिक्सटी फाइव। उसी तरह से समेशन ऑफ वाई हमको करना है तो वो मिलेगा वन ट्वेंटी फाइव। उसी तरह से समेशन ऑफ एक्स स्क्वायर हमको फाइंड करना है, यानी कि twenty five plus eighty one plus one six nine plus two eight nine plus four four one, यानी कि ये हो जाएगा हमारा वन डबल जीरो फाइव। उसके बाद हमको करना है y का स्क्वायर, यानी कि समेशन ऑफ वाई स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा one forty four plus four hundred plus six two five plus one zero eight nine plus one double two five, यानी कि ये हो जाएगा summation of y square three four eight three. उसी तरह से हमको फाइंड आउट करना है summation of x into y. चलिए sixty plus one eighty plus three two five plus five six one plus seven three five, तो ये हो जाएगा वन एट सिक्स वन। चलिए सभी वैल्यू हमको पता चल गई, तो यहाँ पे फॉर्मूला में पुट कर लेते हैं तो आंसर मिल जाएगा। चलिए summation of x into y क्या मिला one eight six one, one eight six one minus summation of x क्या था sixty five into summation of y one twenty five divided by five upon under root में है समेशन ऑफ एक्स का स्क्वायर क्या मिला था one double zero five minus summation of x का स्क्वायर यानी कि सिक्सटी फाइव का square divided by five into under root summation of y square यानी कि three four eight three summation of y का square y summation of y क्या था वन ट्वेंटी फाइव उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय फाइव। चलिए कैलकुलेट करते हैं। Sixty five into one twenty five divided by five करेंगे एंड उसको माइनस करेंगे हम वन एट सिक्स वन में से, तो हमको मिलेगा 236 अपॉन यहाँ पे रूट में क्या मिलता है, 65 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 5 करेंगे तो हमको मिलेगा 845, उसको माइनस करेंगे 1005 में से तो मिलेगा रूट 160 इंटू रूट में यहाँ पे इसकी वैल्यू 125 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 5 एंड उसको माइनस करेंगे 3483 में से तो हमको मिलेगा 358। 236 डिवाइडेड बाय इस दोनों को मल्टीप्लाई यानी कि 160 इंटू 358 करके उसका रूट निकालेंगे तो हमको मिलेगा 239.33। तो इसको कैलकुलेट करेंगे 236 डिवाइडेड बाय 239.33, यानी कि हमको आंसर मिलेगा 0.986। तो ये हो गई हमारी आर की वैल्यू जो हमको फाइंड आउट करने के लिए बोली गई।